अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खुश होंगे। Welcome to my channel. आज मैं बना रही हूँ Homemade garam masala powder. ये पाउडर इतना अच्छा और खुशबूदार होता है कि आप बाहर से लाना भूल जाएँगे। बाहर के मसाले में और घर के मसाले में फ़र्क तो होता है। यहाँ पर मैंने ली दालचीनी, Tej patta, Khaskhas, Shahzera, ज़ीरा, ये Shahzera, ये है ज़ीरा, अभी ये Badiyan k phool, Hari elayachi और Kalimiri, फिर उसके बाद में है बड़ी इलायची, फिर यहाँ पर है Javetri और Jaifal. Jaifal मैं अभी इसको तोड़ के लूँगी, ये होल विथ शेल Jaifal है। अभी इन सभी मसालों को हम थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने ऐड की हूँ ज़ीरा, Shahzera, दोनों भी ऐड की हूँ मैंने अभी। इन मसालों का हमें कलर नहीं चेंज करना है, सिर्फ हमें ड्राई रोस्ट करना है। इसको अच्छे से थोड़ा सा रोस्ट करके, रेड वगैरह बिल्कुल नहीं करना है और ओवर रोस्ट बिल्कुल नहीं करना है। थोड़ा थोड़ा सा सिर्फ भून लेना है बस, ताकि इसके अंदर जो अभी बारिश की वजह से जो मॉइस्चर है वो निकल जाए। अभी इसमें ऐड की हूँ मैंने पॉपी सीड्स, Khaskhas ऐड की हूँ मैंने। हम इसको थोड़ा थोड़ा भूनते जाएंगे, रोस्ट करते जाएंगे और निकालते जाएंगे। और इसको जब हम पीसेंगे तब ये पूरा फुल्ली रूम टेम्परेचर पे आने के बाद में ही हम इसको पीसेंगे। गरम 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 मसाला नहीं पीसना है, उससे क्या होगा, इन मसालों का ऑयल रिलीज़ होगा। यहाँ पर मैंने ऐड की हूँ Kali elayachi और Hari elayachi, ये भी दोनों मैंने भून के निकाल ली हूँ। अब इसमें ऐड करूँगी Kalimiri, Badiyan k phool, Lavang और Javetri. इन चारों को भी मैं अच्छे से भून लूँगी। और यहाँ पर थोड़े से दालचीनी, दालचीनी के टुकड़े। पीसने के पहले ये मसाला जो है गरम मसाला, ये पूरा ठंडा होने के बाद में ही हमें पीसना है।
बस अभी इसमें हम ऐड करेंगे तेज़ पत्ते। इसको भी थोड़ी सी हीट लग जाएगी। अब मैंने गैस बंद कर दी अभी इसको भी हम निकाल लेंगे और अभी हम इसे पीस लेंगे। और इसमें अभी डालूँगी मैं जायफल। जायफल भूनने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही डालेंगे तो भी चल जाएगा। अब इसका पीसने के बाद में टेक्सचर कुछ ऐसा आया है। मैं थोड़ा दानेदार गरम मसाला पाउडर प्रेफर करती हूँ। आपकी मर्ज़ी, आप चाहो तो इसको छान के जो होती है ना छन्नी आटे की, उससे छान के आप वो जो लेफ़्ट ओवर होता है उसको फिर से पीस के ले सकते हैं आप। मेरी recipe ट्राई करना, सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को और कैसी लगी कमेंट में बताना। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।